नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में आपको हम बताने वाले हैं बिहार आईटीआई का फॉर्म भराना शुरू हो चुका है और इस वीडियो में आपको हम रजिस्ट्रेशन से लेके प्रिंट तक स्टेप बाय स्टेप बताने वाले हैं किस तरीके से आपको फॉर्म को फिलअप करना है और कोई भी गलती आप ना करें, इसके लिए आपको हम सारा जानकारी डिटेल्स में शेयर करेंगे। और दोस्तों आपको बता दें, इसका जो एजुकेशन होता है, अगर आप मैट्रिक पास कर चुके हैं या अपेयरिंग भी है तो इसके लिए आप आवेदन कर सकते हैं। आवेदन शुरू हो चुका है, तो प्लीज़ वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। डेट वगैरह हर एक जानकारी आपको इस वीडियो में हम शेयर करेंगे। तो चलिए दोस्तों, बिना देरी के वीडियो स्टार्ट करते हैं। उससे पहले वीडियो अच्छा लगे लाइक कर दीजिएगा और अपने दोस्तों में भी शेयर कर दीजिएगा जो लोग बिहार आईटीआई का फॉर्म भरना चाहते हैं और चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को लाल बटन दबा के सब्सक्राइब करके साथ में बेल आइकन को प्रेस करके ऑल कर दीजिएगा, ताकि जब भी मेरा वीडियो आगे से आए तो सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन मिल सके।
ऑनलाइन आवेदन करने के लिए सबसे पहले आपको चलने आना है हमारे official website Bihar help dot in पे। बिना स्पेस के दोस्तों आप सर्च कीजिएगा Bihar help dot I N, तो इस वेबसाइट पे आ जाइएगा। यहाँ पे आने के बाद आपको या तो एजुकेशन में भी मिल जाएगा, यहाँ पे देख सकते हैं एजुकेशन एंड एडमिशन के सेक्शन में यहाँ पे Bihar ITI online form 2022। दोस्तों बाद में पोस्ट नीचे चला जाएगा, ध्यान रखिएगा। इसी को आपको ओपन करना है। यहाँ पे हर एक जानकारी डिटेल्स में समझाया गया है। इसे आप ऑफिशियल नोटिफिकेशन भी डाउनलोड कर सकते हैं वेबसाइट से, जो कि जिस पे अपलोड किया गया है। ये है ऑफिशियल एडवर्टाइजमेंट। लेकिन ऑफिशियल एडवर्टाइजमेंट में थोड़ा जो है यहाँ पे देखने में प्रॉब्लम भी हो जाता है, क्योंकि बहुत सारे लोग जो है ज़्यादा लंबा पढ़ना नहीं चाहते हैं। तो हम आपको शॉर्टकट में हर एक चीज़ समझाने वाले हैं। तो यहाँ पे हर एक चीज़ आपको लिखा गया है। चलिए यहाँ पे हम आपको बता देते हैं शॉर्टकट में। सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे समझ लीजिए, इसका जो आवेदन है आपको पाँच तारीख से शुरू हो गया है, यानी कि पाँच अप्रैल से। और इसका लास्ट डेट देख सकते हैं यहाँ पे नीचे नीचे लिखा हुआ है, जो कि दो पाँच दो हज़ार बाईस तक इसका लास्ट डेट है। इसी तरीके से नीचे आप स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे एप्लीकेशन फ़ी जैसे कि जनरल ओबीसी चाहे बीसी हो गया, ईबीसी हो गया, इन सब का साढ़े सात सौ रुपया लगेगा। एस टी एस सी को सौ रुपया है, विकलांग का तीन सौ चार सौ तीस रुपया है। तो यहाँ पे हम शॉर्टकट में आपको समझा देते हैं। जैसे एडमिट कार्ड आपका जो है यहाँ पे देख लीजिए सत्रह पाँच को आने वाला है। तो यहाँ पे आप देख लीजिएगा, क्योंकि वीडियो ऐसे लंबा हो जाएगा। इस वीडियो में आपको हम फॉर्म भर के बताने वाले हैं। तो टेंथ पास होना चाहिए या अपेयरिंग भी है तो वो भी अप्लाई कर सकते हैं। और नीचे यहाँ पे स्क्रॉल करते हैं, ऑनलाइन अप्लाई वाले लिंक के सामने यहाँ पे ऑनलाइन अप्लाई देख सकते हैं। इसी वाले पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको ये फॉर्म ओपन होकर आ जाएगा इस तरीके से। और यहाँ पे थोड़ा टाइम भी लग सकता है, क्योंकि अभी जस्ट लिंक ओपन हुआ है कुछ देर पहले। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं आईटीआई कैट देख सकते हैं, यहाँ पे लिखा हुआ है 2022 है और साफ साफ देख सकते हैं।
यहाँ पे सबसे पहले आपको बताना है आपका रेसिडेंटल सर्टिफिकेट कौन से डिस्ट्रिक्ट का है, यानी कि आप अपना डिस्ट्रिक्ट यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे जहाँ के आप निवासी हैं और आपके पास सर्टिफिकेट भी होना चाहिए। ऐसे तो अपलोड नहीं करना पड़ता है, यहाँ पे हम अपना डिस्ट्रिक्ट अपलोड सेलेक्ट कर देते हैं। उसके बाद आपको बताना है आप मैट्रिक जो है कौन से डिस्ट्रिक्ट से पास किए हैं, यानी कि आपका जो कॉलेज है जहाँ से आपने पास किया हो उस डिस्ट्रिक्ट का सिलेक्शन यहाँ पे कर लेना है। अपने डिस्ट्रिक्ट में ही आप पास किए होंगे या कहीं भी।
उस डिस्ट्रिक्ट का यहाँ पे सेलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद आपको दोस्तों नीचे स्क्रॉल करना है। यहाँ पे नीचे जो है आपको बताना है कि आपके जो फादर्स है या मदर्स है वो कहाँ से रहने वाले हैं, यानी कि कौन से डिस्ट्रिक्ट के हैं। तो यहाँ पे आपको उनका भी सिलेक्शन कर लेना है इस तरीके से। और उसके बाद यहाँ पे आपको नीचे स्क्रॉल करना है। यहाँ पे आपको बताना है आप आईटीआई कहाँ से करना चाहते हैं, यहाँ पे चूज करना है। तो यहाँ पे दोस्तों एक ही डिस्ट्रिक्ट का आपको ऑप्शन आएगा, क्योंकि आप जो जिस भी डिस्ट्रिक्ट से है उसी डिस्ट्रिक्ट में आप आईटीआई कर सकते हैं, यहाँ पे बताया जा रहा है।
इस तरीके से आ जाएगा ऑप्शन। यहाँ पे आपको नाम लिखना है, मिडिल नेम, लास्ट नेम, दोबारा नाम डालना है। उसके बाद डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट करना है। उसके बाद आपको बताना है यहाँ पे दोस्तों परमानेंट यहाँ पे रेसिडेंटल क्या आप बिहार से हैं तो यस कर दीजिएगा। उसके बाद दोस्तों आपको जो है आपके माता पिता मूल निवासी ऑटोमेटिक आ जाएगा। उसके बाद यहाँ पे कैटेगरी आपको बताना है कौन से कैटेगरी से आप आते हैं, यहाँ पे सेलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे दोबारा आप कैटेगरी सेलेक्ट कीजिएगा। अगर आप विकलांग कोटा से है तो यस कीजिएगा, नहीं तो नो कर दीजिएगा। ईमेल आईडी सही डालिएगा। उसके बाद दोबारा ईमेल आईडी, यहाँ पे पासवर्ड आपको एक स्ट्रॉन्ग क्रिएट करना है। एग्जाम्पल के लिए यहाँ पे देख सकते हैं स्ट्रॉन्ग पासवर्ड जिसमें कैपिटल लेटर स्मॉल लेटर सारा जो है यहाँ पे नंबर वगैरह जो होना चाहिए, स्पेशल कैरेक्टर भी यूज करके। और उसके बाद यहाँ पे मोबाइल नंबर डालना है, मोबाइल नंबर दो बार डालना है। उसके बाद आधार नंबर, उसके बाद यहाँ पे सिक्योरिटी क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा। कोई भी एक क्वेश्चन यहाँ पे बता सकते हैं, जैसे यहाँ पे देख सकते हैं what is your favourite team हो गया, उसके बाद मूवी हो गया, ये सब कुछ भी बता दीजिएगा ताकि फ्यूचर में पासवर्ड फॉरगेट करते समय ये आपको काम आने वाला है। तो कुछ भी यहाँ पे आप सेलेक्ट कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद यहाँ पे कैप्चर को फिलअप करके और साइन अप बटन पे क्लिक करना है। साइन अप बटन पे क्लिक करेंगे तो एक बार आपके सामने डिटेल्स आ जाएगा, आप देख लीजिएगा कुछ गड़बड़ है तो चेंज कर सकते हैं, अन्यथा आपको कंफर्म पे क्लिक कर देना है। जैसे आप कंफर्म वाले बटन पे क्लिक करेंगे तो आपको इस तरीके से ऑप्शन आ जाएगा। और यहाँ पे दोस्तों आप जो है इंटर एक्टिवेशन कोड पे आप क्लिक करेंगे और जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे दोस्तों आपको जो है एक्टिवेशन जो कोड है आपके मोबाइल पर सेंड कर दिया जाएगा ओटीपी के तरह जो है। तो यहाँ पे आपको सबसे पहले तो ईमेल आईडी डालना है जिस ईमेल से आपने ऑनलाइन अप्लाई किया है। उसके बाद यहाँ पे एक्टिवेशन कोड में यहाँ पे देख लीजिए आपको जो मोबाइल पर ओटीपी सेंड किया गया होगा वो डाल के और सबमिट वाले बटन पे क्लिक कीजिएगा। उसके बाद आपका जो है इस तरीके से लॉगिन करने के लिए रेडी हो जाएगा। यहाँ पे आपका अकाउंट एक्टिव हो गया। यहाँ पे हम लॉगिन बटन पे क्लिक करते हैं। यहाँ पे आपको ईमेल आईडी डालना है, यानी कि जो ईमेल आईडी से आपने ऑनलाइन आवेदन किया है और पासवर्ड तो आपने खुद बनाया था, उस पासवर्ड को यहाँ पे डाल देना है। के बाद सबमिट बटन पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने जो है इस तरीके से ये आपका जो है यूजर आईडी और पासवर्ड के जरिए जो है लॉगिन हो जाएगा। थोड़ा टाइम भी लग सकता है, सर्वर प्रॉब्लम रहता है। लॉगिन होने के बाद आपके सामने इस तरीके का इंटरफेस आएगा। सबसे पहले आपको पर्सनल डिटेल्स भरना है, जैसे कि फादर्स नेम, मदर्स नेम, और यहाँ पे दोस्तों आपको जो है आपका एज इस तरीके से बताएगा। और यहाँ पे आप अपना जेंडर सेलेक्ट कर लीजिएगा। जेंडर यहाँ पे दोबारा आपको सेलेक्ट कर लेना है यहाँ पे इस तरीके से।
और यहाँ पे आपको आइडेंटिफिकेशन आपको बताना है, अगर आपके शरीर में कोई कटअप वगैरह है तो उसको यहाँ पे डाल दीजिएगा, कोई इशू नहीं है। आ, उसके बाद मतलब कुछ भी हो, आपके शरीर में तिलवा हो, कुछ भी हो, यहाँ पे कटअप मारा आपको डालना ही पड़ेगा। उसके बाद यहाँ पे सर्विस मैन कोटा से है तो यस कीजिएगा, नहीं तो नो ही कर दीजिएगा। यहाँ पे एड्रेस लाइन परमानेंट एड्रेस बताना है, कॉरेस्पॉन्डेंस एड्रेस बताना है, अगर दोनों सेम है तो सेम पे क्लिक कर दीजिएगा और यहाँ पे सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करना है। सेव एंड कंटिन्यू करेंगे तो आपके सामने इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पे आपको जो है सबसे पहले फ़ोटो अपलोड करना है, याद रखें। और फोटो यहाँ पे समझ लीजिए, यहाँ पे साइज भी बताया गया है आपको किस तरीके का होना चाहिए, दो से गुने अढ़ाई सौ मतलब पिक्सल का होना चाहिए। और उसके बाद यहाँ पे सौ के बी के अंदर में यहाँ पे समझ लीजिए सौ डी पी आई दिया हुआ है और सौ के बी के अंदर में ही होना चाहिए। और यहाँ पे अपलोड करके इंग्लिश में यहाँ पे उसके बाद सिग्नेचर अपलोड करना है और हिंदी में। तो दोस्तों ये भी आपको इसी तरीके से सौ के बी के अंदर में होना चाहिए, जे पी जी या पी जो भी फॉर्मेट में आप जे पी जी ओनली यहाँ पे बताया जा रहा है, तो सौ के बी के अंदर में ये भी होना चाहिए। चलिए दोस्तों यहाँ पे हम अपलोड कर देते हैं। इस तरीके से ये देख सकते हैं, यहाँ पे हम फोटो भी अपलोड कर दिए, सिग्नेचर भी और हिंदी इंग्लिश में, और कोई दिक्कत नहीं है। सौ के बी से थोड़ा सा नीचे रखिएगा, यानी कि पचास प्लस रखिएगा। और ये दोस्तों आप अपने मोबाइल से भी खींच के अपलोड कर सकते हैं, कोई ज़रूरी नहीं है साइबर कैफे का। यहाँ पे सेव एंड कंटिन्यू पे यहाँ पे यानी कि सबमिट एंड कंटिन्यू पे हम क्लिक करेंगे, ये मेरा सेकेंड स्टेप कंप्लीट हो गया, देख सकते हैं। इस तरह इसके बाद यहाँ पे हमारा थर्ड स्टेप आता है जो कि एजुकेशन क्वालिफिकेशन है। तो दोस्तों यहाँ पे आपको टेंथ का डिटेल्स डालना है, यानी कि सबसे पहले यहाँ पे तो ऑल सब्जेक्ट है ही, यहाँ पे कॉलेज नेम, उसके बाद यहाँ पे बोर्ड बताना है कौन से बोर्ड से आपने टेंथ किया है। पासिंग यहाँ पे पास कर चुके हैं, पासिंग स्टेटस में आप पेयरिंग है यानी कि आपका बाकी है तो यहाँ पे पास हम कर चुके हैं। पासिंग ईयर आपको बताना है कौन साल आप इंटर मैट्रिक पास किए हैं। उसके बाद यहाँ पे आपको जो है परसेंटेज है या सी जी पी ए है, जो भी है, जैसे C G P A C B S E board वाला का होता है, मेरा ये परसेंटेज है क्योंकि बिहार बोर्ड का परसेंटेज में ही आता है। यहाँ पे दोस्तों आपको कितना मार्क्स आया है और यहाँ पे दोस्तों जैसे कि हम यहाँ पे डाल देते हैं 350 नंबर अगर आया है तो 350 डाल देते हैं और कितना मार्क्स टोटल का एग्जाम था तो इस तरीके से डालिएगा तो यहाँ पे परसेंटेज बता देगा, देख सकते हैं सत्तर परसेंट मार्क्स हो गया। चलिए दोस्तों ये डाल के और सबमिट एंड कंटिन्यू पे क्लिक करते हैं। कंटिन्यू पे जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको ओके वाले बटन पे क्लिक कर देना है और उसके बाद दोस्तों आपका जो है प्रीव्यू आ जाएगा, इस तरीके से आपका सारा डिटेल्स दिखेगा। अगर आपका कुछ भी गलत है तो आप जो है एडिट करके बैक भी कर सकते हैं। और यहाँ पे हमारे एक चीज़ मेरा सही है, यहाँ पे हम I confirm कर लेते हैं और यहाँ पे सबमिट वाले बटन पे क्लिक करते हैं, यहाँ पे फिर से यस कर देंगे और इस तरीके से ये जो है मेरा फॉर्म सक्सेसफुली हो गया है। और यहाँ पे लास्ट स्टेप मेरा बच जाता है प्रोसीड टू पेमेंट का। तो यहाँ पे दोस्तों आपका सारा चीज़ सब कुछ सही हो चुका है। आप चाहे तो दोस्तों यहाँ पे प्रोसीड टू पेमेंट पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे आपके सामने जो है पेमेंट का यहाँ पे ऑप्शन आ जाएगा। सौ रुपया ये ऑनलाइन मोड से पेमेंट आप कर सकते हैं। यहाँ पे debit card, credit card, net banking, बहुत सारे यहाँ पे अदर ऑप्शन भी है, जैसे अदर पे क्लिक कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे प्रोसीड टू पे पे क्लिक करेंगे इस तरीके से। अदर पे दोस्तों यहाँ पे जो है आपको चार्ज लग जाएगा, हो सकता है डेबिट कार्ड ही बेस्ट रहेगा, यानी कि एटीएम कार्ड, इसमें आपको कम रुपया लगेगा, यहाँ पे सौ एक सौ एक रुपया ही है। तो इस तरीके से क्लिक करके और क्लिक here to पे पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे दोस्तों आपके सामने जो है ऑप्शन आ जाएगा आपको पेमेंट करने का डेबिट कार्ड से, तो आप अपना पेमेंट कर दीजिएगा इस तरीके से। यहाँ पे डेबिट कार्ड क्रेडिट कार्ड जो भी नंबर है यहाँ पे डाल के और मेक पेमेंट पे क्लिक करके कर दीजिएगा। उसके बाद आपका प्रिंट आउट तो ऑलरेडी देखबे किए हैं, आपका हो चुका है, उसको प्रिंट कर लीजिएगा। और इसके बाद दोस्तों आपको जो है इंतजार करना है नेक्स्ट बार जो है जब एडमिट कार्ड वगैरह आता है। तो इस तरीके से दोस्तों आप जो है फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। हमें फॉर्म नहीं भरना इसलिए पेमेंट नहीं कर रहे हैं, लेकिन प्रोसेस सेम यही है, कोई दिक्कत नहीं है। हर एक चीज़ आपको हम बता दिए हैं डिटेल्स में। कोई भी डाउट्स होगा नीचे कमेंट करके पूछिएगा, हम आपके लिए वीडियो में जो है कमेंट करके बताते रहेंगे। चलिए आपसे मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।